Hello friends, नमस्कार, आप सबका स्वागत है मेरे YouTube channel New Heaven Classes में। आज के इस वीडियो में मैं बात करने वाला हूं Compound Sentence के बारे में। Compound Sentence synthetics जो आपकी इंटरमीडिएट के लिए महत्वपूर्ण Chapter है। तो यहाँ पर मैंने आपको रूल बता दिए हैं कि Compound Sentence में क्या-क्या रूल लगते हैं। आज बात करेंगे Exercise Video की, और मैं बता दूं आपको and, as well as, so और अदरवाइज, एट, बट, इन सब का प्रयोग Compound Sentence में किया जाता है। एग्जाम्पल शुरू करने से पहले एक नज़र हम लोग रूल्स पे डालेंगे, और ये हो सकता है कि ये वीडियो आपका थोड़ा सा लंबा हो, बट आपको वीडियो पूरा देखना है क्योंकि इसमें ढेर सारे सेंटेंस हैं जो आपके बोर्ड एग्जाम्स के लिए काफ़ी महत्वपूर्ण हैं। देखिए, सबसे पहले इसमें चार कंजक्शन आपको पढ़ने हैं। Cumulative कंजक्शन पढ़ना है जिसमें आपको एंड मिलेगा, एज वेल एज मिलेगा, बोथ एंड मिलेगा और not only but also मिलेगा, अर्थात जोड़ बताने के लिए इनका प्रयोग करते हैं। अल्टरनेटिव मीन्स होता है विकल्प, विकल्प बताने के लिए और का प्रयोग करते हैं, अदरवाइज का प्रयोग करते हैं, नाइदर नॉर का प्रयोग करते हैं और आइदर और का प्रयोग करते हैं। उसके बाद Adversative कंजक्शन मीन्स क्या होता है? Adversative मीन्स होता है विरोध, विरोध बताने के लिए एट, बट, स्टिल और व्हाइल का प्रयोग करते हैं। और Illative मीन्स होता है परिणाम, परिणाम बताने के लिए सो, हेंस, देयरफॉर और फार का प्रयोग किया जाता है। आइए देखते हैं सेंटेंस। देखिए, combine the following sets of simple sentence into one compound sentence. आपको सेंटेंस दिए जाएंगे, आपको उनको जोड़ के Compound Sentence बनाना है। पहला सेंटेंस आपका क्या कहता है कि I am going to Delhi, मैं दिल्ली जा रहा हूँ। I will stay there for a week, मैं वहाँ एक हफ्ते रुकूंगा, मैं वहाँ एक सप्ताह रुकूंगा। अब इस वाक्य को आपको कंपाउंड बनाना है। अब आपको देखना यह है कि ये सेंटेंस जोड़ रहा है वाक्यों को, विकल्प बता रहा है, परिणाम बता रहा है, या फिर ये सेंटेंस विरोध बता रहा है। तो आपको लग रहा है कि मैं दिल्ली जा रहा हूँ, मैं वहाँ एक सप्ताह तक रुकूंगा, तो ये वाक्यों को जोड़ रहा है। और वाक्यों को जोड़ने के लिए जब हम लोग Compound Sentence बनाते हैं तो कौन से कंजक्शन का यूज करते हैं? And, as well as, not only but also, both and का प्रयोग करते हैं। तो मैंने आपको बताया था कि इन चारों में से एंड अगर आप सही से पढ़ लोगे तो एंड ईजी भी है और आप आसानी से इसको लगा भी सकते हो। सेंटेंस कैसे बन गया कि I am going to Delhi, मैं दिल्ली जा रहा हूँ, and I will stay there for a week, और मैं वहाँ एक सप्ताह तक रुकूंगा। अगला सेंटेंस देखते हैं क्या है। अगला सेंटेंस कहता है कि मेक हास्ट, जल्दी करो, you will be late, तुम्हें देर हो जाएगी, जल्दी करो तुम्हें देर हो जाएगी। जब मैंने आपको रूल का वीडियो पढ़ाया था, मैंने कहा था जब किसी वाक्य में मेक हास्ट आ जाए, मेक हरी आ जाए, तो ऐसे वाक्यों को अल्टरनेटिव कोऑर्डिनेटिव कंजक्शन के अंतर्गत रखते हैं, और जब आंसर बनाते हैं तो इसमें और या अदरवाइज का प्रयोग करते हैं। सेंटेंस आपका कैसे बनेगा कि मेक हास्ट, जल्दी करो, और you will be late, अन्यथा तुम्हें देर हो जाएगी।
नेक्स्ट सेंटेंस क्या कहता है? नेक्स्ट सेंटेंस कहता है कि हेट बिगेट्स हेट, घृणा घृणा उत्पन्न करती है, लव बिगेट्स लव, प्रेम प्रेम उत्पन्न करता है। घृणा घृणा उत्पन्न करती है और प्रेम प्रेम उत्पन्न करता है। यहाँ पर विरोधाभास है, तो विरोधाभास है तो कैसे होगा कि घृणा घृणा उत्पन्न करती है लेकिन प्रेम प्रेम उत्पन्न करता है। ठीक, यहाँ पर आप व्हाइल भी लगा सकते थे, आपका रॉन्ग नहीं होगा कि घृणा से घृणा उत्पन्न होती है, प्रेम से प्रेम उत्पन्न होता है। नेक्स्ट सेंटेंस क्या है फ्रेंड्स? नेक्स्ट सेंटेंस है कि प्रोफेसर गुप्ता वाज लेट। ठीक, प्रोफेसर गुप्ता लेट थे, देर से थे, ही मिस्ड द ट्रेन, उनकी ट्रेन छूट गई। अब प्रोफेसर गुप्ता जी की ट्रेन छूट गई तो उसका क्या कारण था? इस जैसे कारण अगर Compound sentence में परिणाम आता है और यही वाक्य कॉम्प्लेक्स में कारण आता है, तो यहाँ पर प्रोफेसर गुप्ता लेट थे, उनकी ट्रेन छूट गई, तो इसको कैसे बनाएंगे कि प्रोफेसर गुप्ता लेट थे तो इसका परिणाम क्या हुआ? इसका परिणाम हुआ कि उनकी ट्रेन ही छूट गई। और परिणाम बताने के लिए Compound sentence में किस कंजक्शन का यूज करते हैं? सो का यूज करते हैं। बट अगर आपको कॉम्प्लेक्स यही वाक्य बनाना होता तो वहाँ पर किसका प्रयोग करते हैं? बिकॉज का प्रयोग करते हैं। और वाक्य को कैसे लिखते हैं कि professor Gupta missed the train because he was late. तो इस बात का भी ध्यान रखिए कि आपको बनाना क्या है। अगला सेंटेंस क्या कहता है? ही वाज रॉन्ग, वह गलत था, उसे दंडित किया गया। वह गलत था, उसे दंडित किया गया। तो वह गलत था, इसका परिणाम क्या हुआ? इसका परिणाम हुआ कि उसे दंडित किया गया। तो कैसे सेंटेंस बनेगा आपका कंपाउंड? कंपाउंड आपका बनेगा कि ही वाज रॉन्ग, वह गलत था, सो इसलिए ही वाज पनिश्ड, उसे दंडित किया गया। नेक्स्ट सेंटेंस देखिए फ्रेंड्स कि इट वाज स्टॉर्मी नाइट, तूफानी रात थी, तूफानी रात थी, ही वेंचर्ड आउट और बाहर निकला। तो अगर तूफानी रात हो, ढेर सारी आंधियां रात में चल रही हो, बारिश हो रही हो, अगर अगर आप घर से बाहर निकलते हो तो ये क्या है? जोड़ बता रहा है? नहीं। विकल्प बता रहा है? नहीं। परिणाम बता रहा है? बिल्कुल भी नहीं। ये बता रहा है विरोधाभास कि भाई आंधी बहुत तेज चल रही थी, स्टॉर्मी नाइट थी और वह घर से बाहर निकला, यानी कि इट वाज स्टॉर्मी नाइट, तूफानी रात थी, एट फिर भी ही वेंचर्ड आउट, वह घर से बाहर निकला। आइए देखते हैं नेक्स्ट सेंटेंस आपका क्या है। अगला सेंटेंस क्या कहता है कि ही ड्रू his sword, उसने अपनी तलवार निकाली, ही रेस्ट अपॉन द एनिमी, ठीक, उसने अपने शत्रु के ऊपर उसको उठाया। तो यहाँ पर वाक्यों को जोड़ने का काम हो रहा है कि पहले निकाला उसके बाद उसने शत्रु के ऊपर उठाया, तो किसका प्रयोग करेंगे? एंड का प्रयोग करेंगे। देखिए अगर नॉट ओनली का प्रयोग भी कर सकते हैं आप, ही नॉट ओनली, कि उसने केवल उठाया, तलवार निकाली ही नहीं बल्कि अपने शत्रु के ऊपर उठाया भी, कोई दिक्कत नहीं। एंड सबसे ईजी पड़ता है इसलिए एंड आसानी से लगा सकते हैं। गुड बॉयज़ वर्क, अच्छे बच्चे कार्य करते हैं। बैड बॉयज़ मेक मिसचीफ, बुरे बच्चे शैतानी करते हैं। वाक्य के अर्थ से आपको क्लियर हो गया होगा कि यहाँ पर किस कोऑर्डिनेटिव कंजक्शन का प्रयोग करने वाले हैं। तो यहाँ पर हम लोग प्रयोग करने वाले हैं Adversative कोऑर्डिनेट कंजक्शन वाइल का। जैसे कि गुड बॉयज़ वर्क, अच्छे बच्चे कार्य करते हैं, जबकि जो बुरे बच्चे होते हैं वो शैतानी करते हैं। यहाँ पर विरोधाभास है। देखिए ऐसे वाक्यों में मैं आपको एक और बता दूँ कि आपको एंटानिम्स वर्ड भी देखने को मिलेंगे। यहाँ पर गुड आया था, यहाँ पर बैड आया था, वहाँ पर लव आया था और हेट आया था। तो आपको ऐसे वर्ड भी देखने को मिल जाएंगे जिनसे आप आसानी से सोच सकते हो कि यहाँ पर कौन सा कोऑर्डिनेटिव कंजक्शन यूज किया जाएगा। अगला सेंटेंस क्या कहता है, the speaker was very nervous, speaker क्या थे, बहुत नर्वस थे। ही देयरफॉर could not speak, इसलिए वो बोल नहीं सके। यहाँ पर देखिए बन के आपका सेंटेंस दिया गया है। अब आपको करना क्या था, इसे देयरफॉर को हटा के कोई और कंजक्शन यूज कर देना था। तो the speaker was very nervous, वक्ता बहुत ही नर्वस थे, सो इसलिए ही could not speak, इसलिए वह बोल नहीं सके। अगला सेंटेंस देखते हैं। अगला सेंटेंस क्या कहता है, अगला सेंटेंस कहता है कि he is the son of a mathematician, वह एक गणितज्ञ का पुत्र है। He is the son of a mathematician, वह एक गणितज्ञ का पुत्र है। He is very sharp minded boy, वह तेज दिमाग का लड़का है। तो गणितज्ञ का पुत्र है तो इसका परिणाम क्या हुआ कि वह तेज दिमाग का लड़का है। और परिणाम बताने के लिए हम लोग किसका यूज करते हैं, सो का यूज करते हैं। देखिए आपको कुछ करना ही नहीं है, बल्कि सिंपल में कितना ज़्यादा मैटर था, आपको सेंटेंस में चेंज करना होता था। यहाँ पर आपने पहला सेंटेंस लिखा और ये आपने दूसरा सेंटेंस लिखा, बस आपने बीचों बीच में क्या किया, सो का प्रयोग कर दिया और इससे वाक्य जुड़ गया कि he is the son of a mathematician so he is very sharp minded. अगला सेंटेंस क्या कहता है, ध्यान से देखिए, ही is lazy, वह आलसी है। ही स्कोर्ड गुड मार्क्स, उसने अच्छे नंबर प्राप्त किए। अब भैया आप बताइए, कोई आलसी हो और अच्छे नंबर प्राप्त कर ले तो ये विरोधाभास है कि जोड़ रहा है कि विकल्प है? तो आप सब कहेंगे कि सर ये विरोधाभास है कि वो तो आलसी था, उसने अच्छे नंबर प्राप्त कर लिए। तो विरोधाभास के लिए किसका प्रयोग करते हैं, एट, बट, स्टिल और व्हाइल का प्रयोग करते हैं। तो हमने यहाँ पर क्या लगा दिया, एट लगा दिया। कैसे बन गया कि ही is lazy, वह आलसी है, yet he scored good marks, वह आलसी है फिर भी उसने अच्छे नंबर प्राप्त किए। आइए देखते हैं नेक्स्ट सेंटेंस क्या कहता है। आप लोग वीडियो को पूरा देखिए और चैनल को सब्सक्राइब और लाइक कर दीजिए वीडियो को, और शेयर भी कर दीजिए अपने फ्रेंड तक ताकि उनको भी इसका लाभ मिल सके। द गर्ल प्लेड वॉलीबॉल, लड़-, लड़कियां वॉलीबॉल खेली, the boys did not play, लड़के नहीं खेले। तो यहाँ पर देखिए गर्ल आया है, बॉय आया है, ठीक। यहाँ पर गर्ल्स भी गर्ल्स कर सकते हैं क्योंकि यहाँ पर बहुवचन है, तो आप गर्ल्स कर दीजिए, उससे कोई प्रॉब्लम नहीं होने वाली है। तो यहाँ पर आपने देखा कि एंटानिम्स है और मैंने आपको बताया था कि एंटानिम्स हो तो ऐसी कंडीशन में क्या करते हैं, ऐसी कंडीशन में अल्टरनेटिव का प्रयोग करते हैं। तो द गर्ल्स प्लेड वॉलीबॉल, लड़कियाँ फुटबॉल खेली, बट लेकिन the boys did not play, लड़के नहीं खेले। आइए देखते हैं आपका अगला सेंटेंस क्या है। तो तेरह नंबर सेंटेंस क्या कहता है, सेंटेंस कहता है इफ़ यू लीड, यदि तुम नेतृत्व करोगे, आई सेल फॉलो, मैं अनुसरण करूंगा। तो simple sentence है, वाक्य जोड़ बता रहा है, तो जोड़ बताने के लिए किसका प्रयोग करेंगे, एंड का प्रयोग करेंगे। लीड मी, ठीक, and I shall follow you, ठीक। यू लीड, यदि तुम नेतृत्व करोगे, आई सेल फॉलो, मैं यहाँ पर फॉलो यू भी कर सकता, मैं तुम्हारा अनुसरण करूंगा। तो यहाँ पर आप इसको lead me and I shall follow you बना सकते हैं, या फिर आप बना सकते हो कि यू लीड, आप सबसे आसान बना सकते हैं, इफ आप हटा दीजिए, आप बना दीजिए you lead and I shall follow, तुम नेतृत्व करो और मैं अनुसरण करूंगा। अगला sentence, on account of illness, बीमारी के कारण I could not go to school, मैं स्कूल नहीं जा सका। ठीक, अब यहाँ पर देखिएगा ऐसे सेंटेंस में आपको क्या करना पड़ता है जहाँ ऑन अकाउंट ऑफ आ जाए, तो ऐसे सेंटेंस में अब आपको इसको सेंटेंस को भी चेंज करना पड़ेगा भाई। इसमें क्या कर रहा है, बीमारी के कारण मैं स्कूल नहीं जा सका, तो अब इसका कैसे बनाएंगे कि मैं बीमार था इसलिए मैं स्कूल नहीं जा सका, क्योंकि अब यहाँ पर परिणाम तो हो रहा है कि आप बीमारी के कारण स्कूल नहीं गए, तो यहाँ पर परिणाम क्या हुआ कि आप स्कूल नहीं जा सके, लेकिन आप इस सेंटेंस को तो भी तो चेंज करना पड़ेगा। इसमें आपको सब्जेक्ट लगानी पड़ेगी, इसमें आपको सहायक क्रिया लगानी पड़ेगी, क्योंकि जो सेंटेंस लिखा गया है ये नाउन या आपका वो simple sentence बन के आया हुआ है, तो आपको करना पड़ेगा कि I was ill, was क्यों लगा यहाँ पर पास्ट टेंस था, I was ill, मैं बीमार था, so I could not go to school, इसलिए मैं स्कूल नहीं जा सका। अगला सेंटेंस, कम विथ मी, मेरे साथ आओ, स्टे एट होम, घर पे रुको। तो इसका आसानी से बन जाएगा कि कम विथ मी, मेरे साथ आओ, और स्टे एट होम, अन्यथा घर पे रुको। आप कहीं बाहर जा रहे हो, आप कहते हो अपने कोई आपका फ्रेंड आपके घर आया है तो आपसे क्या कहते हो कि कम विथ मी, मेरे साथ आओ, और स्टे एट होम अथवा घर पे रुको। यानी कि ये क्या बता रहा है, विकल्प बता रहा है कि आप मेरे साथ आ जाइए, अन्यथा आप घर पे रुके रहिए। अगला सेंटेंस देखते हैं। नेक्स्ट सेंटेंस क्या है, ही इज इनोसेंट, वह निर्दोष है। He should be treated as such, उसके साथ ऐसा व्यवहार किया जाना चाहिए। बहुत ही simple sentence है, इसका हो जाएगा परिणाम कि वह निर्दोष है। ठीक, वही इज इनोसेंट, वह निर्दोष है, तो इसका परिणाम क्या है कि उसके साथ ऐसा व्यवहार किया जाना चाहिए, तो सो हो जाएगा परिणाम बताने के लिए सो का प्रयोग करते हैं। राम इज वाइज, राम बुद्धिमान है, राम इज जेंटल। बहुत ही साधारण सा वाक्य है कि राम बुद्धिमान है, राम जेंटल है। यहाँ पर व्यक्ति एक ही है राम, और यहाँ पर दो गुणों को जोड़ने की बात करी जा रही है। तो ऐसी कंडीशन में क्या करेंगे, चलो एक बार मैं बोथ से बना देता हूँ कि Ram is both wise and gentle, Ram बुद्धिमान और जेंटल दोनों है। आप ऐसा भी कर सकते हो कि Ram is wise and gentle, both आप हटा भी सकते हो तब भी सही है। आप ऐसा भी बना सकते हो कि Ram is not only wise but also gentle. ध्यान दीजिए, Ram is not only wise but also gentle. ठीक, कोई दिक्कत नहीं होगी, सेंटेंस आपका सही हो जाएगा। ओके, अगला सेंटेंस देखते हैं। ही इज इंटेलिजेंट, वह बुद्धिमान है। ही इज नॉट प्राउड, उसे घमंड नहीं है। अब बहुत ही simple sentence है, यहाँ पर विरोध है, तो ही इज इंटेलिजेंट, वह बुद्धिमान है, फिर भी उसे घमंड नहीं है, तो he is intelligent but he is not proud. आइए देखते हैं नेक्स्ट सेंटेंस। सेंटेंस क्या कहता है कि ही ग्रू वेरी बिग, वह बहुत कमज़ोर हो गया। He did not break the fast, उसने अपना व्रत नहीं तोड़ा। वह बहुत कमज़ोर हो गया, उसने अपना व्रत नहीं तोड़ा। तो वह बहुत कमजोर, कोई व्यक्ति कमज़ोर हो जाए और उसके बावजूद व्रत न तोड़े, अपना व्रत बिल्कुल न तोड़े, तो इसमें किसका बोध हो रहा है, इसमें बोध हो रहा है Adversative का, यानी कि विरोधाभास का, कि ही ग्रू वेरी बिग, वह बहुत कमज़ोर हो गया, बट लेकिन he did not break the fast, लेकिन उसने अपना फास्ट नहीं ब्रेक किया। अगला सेंटेंस देखते हैं, आई मेट मोहन, मैं मोहन से मिला, ही वाज ए लेक्चरर, वह एक लेक्चरर था। देखिए ऐसे सेंटेंस में क्या होता है कि आपको बुक्स में भी बहुत जगह मिल जाएंगे कि आप यहाँ पर हु का प्रयोग कर दो। लेकिन फ्रेंड्स एक बात बताइए, अगर आप यहाँ पर भी हु लगाने लगे, जो कि एक Compound sentence है, और इस, अ, कॉम्प्लेक्स सेंटेंस में तो आपको पढ़ाया ही गया है कि आपको हु लगाना है, तो दोनों में डिफरेंट ही क्या रह जाएगा कि अगर आप कॉम्प्लेक्स में भी हु लगा रहे हो, आप कंपाउंड में भी हु लगा रहे हो, तो बताइए कॉम्प्लेक्स कंपाउंड कोई औचित्य रह जाएगा? बिल्कुल नहीं रह जाएगा। तो ऐसे सेंटेंस में ना आप एंड लगाइए, सबसे सही है कि आई मेट मोहन, मैं मोहन से मिला, एंड और ही वाज अ लेक्चरर, वह एक लेक्चरर है। नेक्स्ट सेंटेंस देखते हैं। सेंटेंस क्या कहता है, the Rajput were victorious, Rajput विजयी हुए, दे बियर ब्रेव, वे बहादुर थे। तो यहाँ पर बहुत ही simple sentence है, ये परिणाम बता रहा है कि राजपूत विजयी हुए। ठीक, यहाँ पर देखिए, यहाँ पर सेंटेंस क्या है, राजपूत विजयी हुए, वे बहादुर थे। अब थोड़ा सा आपको यहाँ पर बदलना पड़ेगा। राजपूत क्या है, ये आपका नाउन है, ये आपका प्रोनाउन है। तो राजपूत बहादुर थे, अब इसका परिणाम क्या हुआ, इसीलिए वे विजयी हुए। अब आपने देखा कि आपको जो दूसरा सेंटेंस था आपको उसको पहले लिखना पड़ा, जो पहले सेंटेंस है आपको उसको बाद में लिखना पड़ा। लेकिन मैंने बताया था कि जब नाउन और प्रोनाउन की बात हो तो क्या करते हैं, ऐसी कंडीशन में जब पहला वाक्य लिखते हैं तो आपने इस वाक्य को भले यहाँ लिखा, लेकिन देखिए आपने दे के स्थान पे क्या लिखा, राजपूत, पहले आपने नाउन लिखा, फिर सो के बाद आपने क्या लिखा, दे लिखा, दे बियर विक्टोरियस, बल्कि यहाँ क्या था, राजपूत बियर विक्टोरियस। अब सेंटेंस आप बाद में लिख रहे हो तो आपको इसी का क्या करना पड़ेगा, प्रोनाउन यूज करना पड़ेगा। आइए देखते हैं अगला सेंटेंस। अगला सेंटेंस क्या कहता है कि I visited Delhi, मैं दिल्ली भ्रमण किया, it is the capital of India. वही सेंटेंस कि I visited Delhi and it is the capital of India, मैं दिल्ली विजिटेड किया और ये भारत की क्या है, कैपिटल है। ही इज़ रिच, वह धनी है, ही इज़ नॉट कंटेंट, वह संतुष्ट नहीं है। तो कोई व्यक्ति धनी है और संतुष्ट नहीं है तो क्या है, ये विरोधाभास प्रकट कर रहा है कि वह धनी है फिर भी वह संतुष्ट नहीं है। अगला सेंटेंस देखते हैं, आई ट्राइड माई बेस्ट, मैंने अपना सर्वश्रेष्ठ किया, आई कुड नॉट सक्सीड, मैं सफल नहीं हो सका। तो आपको पता है कि कॉम्प्लेक्स में जब ऐसे वाक्य आते थे तो मैंने बताया था कि although, although I tried my best, यद्यप मैंने अपना सर्वश्रेष्ठ किया, comma I could not succeed, मैं सफल नहीं हो सका। वहाँ कंट्रास्ट था, तो कंट्रास्ट मीन्स विरोध बताना। जब जिस वाक्य में कॉम्प्लेक्स में कंट्रास्ट लगता है उसी वाक्य में कंपाउंड में क्या लगता है आपका, Adversative लगता है। तो यहाँ पर कैसे बनेगा कि आई ट्राइड माई बेस्ट, मैंने अपना सर्वश्रेष्ठ प्रदर्शन किया, एट फिर भी आई कुड नॉट सक्सीड, मैं सफल नहीं हो सका। आइए देखते हैं नेक्स्ट सेंटेंस। आप लोग बिल्कुल उबिएगा नहीं, इसको एक नोट्स बना करके उसमें आप सारे सेंटेंस को नोट करते हुए चलिएगा। स्पीक द ट्रुथ, सत्य बोलो, you will be respected by all, तुम सबके द्वारा सम्मानित किए जाओगे। तो यहाँ पर बहुत ही simple sentence है, वाक्यों को जोड़ रहा है कि स्पीक द ट्रुथ, सत्य बोलो, and you will be respected by all, और तुम सबके द्वारा सम्मानित किए जाओगे। अगला sentence, give me your money back, मुझे अपना मनी बैग दे दो, मुझे अपना पैसे से भरा थैला दे दो, you will be shot dead, तुम मार दिए जाओगे। ओके, अब यहाँ पर आपके पास दो ऑप्शन है, या तो आप भैया उसको अपना पैसे से भरा बैग दे दो, नहीं तो आपको मार डालेगा। तो जब ऐसे वाक्य में विकल्प प्रकट हो तो ऐसी स्थिति में अदरवाइज का प्रयोग करते हैं और का प्रयोग करते हैं। सेंटेंस कैसे बनेगा कि give me your money bag, मुझे अपना मनी बैग दे दो, otherwise you will be shot dead, तुम मार दिए जाओगे। नेक्स्ट सेंटेंस देखते हैं कि गॉड इज मर्सीफुल, ईश्वर कैसा है, दयावान है। He feeds even the helpless, वह इस, किसकी सहायता करता है, वह हेल्पलेस असहायों को भोजन दिलाता है, उनकी सहायता करता है। तो बहुत ही simple sentence है। तो गॉड अगर मर्सीफुल है तो इसका परिणाम क्या है कि वह क्या करता है, गरीबों को, असहायों की मदद करता है, उनको खाना देता है। तो गॉड इज मर्सीफुल सो, यहाँ पर ही लगा दीजिएगा, God is merciful so he feeds even the helpless. Next sentence देखते हैं। नेक्स्ट सेंटेंस क्या कहता है कि एवरीथिंग्स डिके, सब कुछ नष्ट हो जाती है, बुक्स सर्वाइव, किताबें बची रहती हैं। विकल्प क्या है यहाँ पर, विरोधाभास है कि सब कुछ नष्ट हो जाती हैं, सब कुछ समाप्त हो जाती हैं, परंतु लेकिन किताबें जो हैं बची रहती हैं। ये सेंटेंस कई बार बोर्ड एग्जाम में भी आया है कि that animal may be a fish, ये जानवर एक मछली हो सकती है। It may be a serpent, ये एक सांप हो सकता है। It must be one of them, ये इन दोनों में से एक हो सकता है। तो कंपाउंड कैसे बनेगा कि that animal may be either a fish और अ सरपेंट, कि ये जानवर या तो एक मछली हो सकता है या तो एक सरपेंट हो सकता है। Next sentence, the brave face the challenges, जो बहादुर लोग होते हैं चुनौतियों का सामना करते हैं। कावर्ड्स फ्ली, डरपोक भाग जाते हैं। देखिए ब्रेव, इसका एंटानिम्स क्या होगा, कावर्ड। तो यहाँ पर देखिए कुछ ऐसे ट्रिक्स होते हैं, आपने एंटानिम्स देखा, अब आप जान सकते हो कि यहाँ पर Adversative कंजक्शन की बात ही करी जा रही है। और Adversative कंजक्शन की बात की जा रही है तो आप लगा दो, बट लगा दो कि the brave face the challenges, बहादुर लोग चुनौतियों का सामना करते हैं, बट कावर्ड्स फ्ली, लेकिन डरपोक भाग जाते हैं। अगला सेंटेंस क्या कहता है, अगला सेंटेंस कहता है कि Seth Govind Das is rich, Seth Govind Das क्या है, धनी है। ही इज माइजर, वह कंजूस हैं। तो अब भाई कोई व्यक्ति बहुत पैसा हो किसी के पास, ढेर सारा धन हो और वो कंजूस हो, तो इसको क्या कहेंगे, इसको Adversative ही तो कहा जाएगा। भाई आप Cumlutaitive कह नहीं सकते हो क्योंकि जोड़ बता नहीं रहा है, आप अल्टरनेटिव नहीं कह सकते हो क्योंकि विकल्प भी नहीं बता रहा है, ना तो आप Illative कह सकते हो, परिणाम नहीं बता रहा है। तो यहाँ पर बता क्या रहा है, ये Adversative विरोधाभास है कि Seth Govind Das is rich, Seth Govind Das धनी है, ही इज माइजर, वो क्या है, कंजूस हैं। तो Seth Govind Das is rich, Seth Govind Das क्या धनी है, एट फिर भी ही इज माइजर, फिर भी वह क्या है, कंजूस हैं। नेक्स्ट सेंटेंस देखते हैं कि he saw the boy in the street, उसने लड़के को गली में देखा। He stopped to speak to him, वह उससे बात करने के लिए रुका। He gave him a book, उसने उसे एक किताब दी। बहुत ही simple sentence है, ध्यान से देखेंगे तो बना ले जाएंगे। कैसे बनेगा? He saw the boy in the street, उसने गली में लड़के को देखा। सो भाई लड़के को देखा तो इसका परिणाम क्या हुआ कि वह उनसे बात करने के लिए रुका, और जब बात करने के लिए रुका तो उसने उसे क्या दिया? एक किताब दिया। तो यानी कि पहले दूसरा वाक्य क्या है, एक दूसरे को क्या कर रहा है, परिणाम बता रहा है। तो दूसरा और तीसरा वाक्य क्या कर रहा है, वाक्यों को जोड़ रहा है। तो आपको कौन से कंजक्शन का यूज करना है, आपको यूज करना है सो का, और आपको बाद में किस कंजक्शन का यूज करना है, आपको बाद में यूज करना है किस कंजक्शन का, एंड का। तो कितना simple sentence है कि he saw the boy in the street so he stop to speak him and gave him a book. Next sentence यहाँ पर देखते हैं, रहीम इज इंटेलिजेंट, रहीम क्या है, बुद्धिमान है। ही इज केयरलेस, वह लापरवाह है। हिज सक्सेस इज डाउटफुल, उसकी जो सफलता है वो संदेहात्मक है। तो यहाँ पर बहुत ही simple sentence है कि रहीम क्या है, बुद्धिमान है, लेकिन यानी कि बुद्धिमान तो है लेकिन लापरवाह है, विरोधाभास है कि बुद्धिमान है लापरवाह है। तो रहीम इज इंटेलिजेंट, रहीम बुद्धिमान है बट केयरलेस, लेकिन लापरवाह है। सो इसलिए हिज सक्सेस इज डाउटफुल, इसलिए उसकी जो सफलता है वो संदेह के घेरे में। देखिए एक्सीलेंट बुक्स से आपकी सारी एक्सरसाइज है, अगर आपके पास बुक्स है तो वहाँ से आप जाके सेंटेंस चेक भी कर सकते हो। I did not go to Delhi, मैं दिल्ली नहीं गया। My brother did not go, मेरा भाई नहीं गया। इस प्रकार के सेंटेंस मैंने आपको पढ़ाए थे जब मैंने रूल पढ़ाया था कि जब डिड नॉट का प्रयोग हो और दोनों वाक्य में नॉट हो तो आप तो नाइदर लगाओगे, और एक बात का ख्याल रखोगे कि नाइदर लगाने के साथ साथ आप वर्ब की सेकंड फॉर्म लगाओगे, क्योंकि नाइदर के साथ आपको नॉट नहीं लगाना है। सेंटेंस देख लीजिए कि नाइदर आई, ना तो मैं, नॉर माई ब्रदर, ना तो मेरा भाई, वेंट टू दिल्ली, ना तो मैं ना तो मेरा भाई दिल्ली गया। तो ये आपका हो गया सेंटेंस। ये थी एक्सरसाइज आपकी Compound sentence की, 34 सेंटेंस थे। उम्मीद करता हूँ कि आपको सेंटेंस समझ में आए होंगे, और अगर वीडियो पसंद आया हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए, वीडियो को लाइक और शेयर कर दीजिए। बहुत बहुत धन्यवाद आप सबका। Thank you all of you for watching the video.